स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Path IAS academy के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मित्रों, हम लोग janjati vivah पर चर्चा कर रहे थे। पहला पार्ट आप लोगों ने देखा होगा, अगर नहीं देखा है तो जाइए देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा। और ये जो पार्ट है वो सेकंड पार्ट है। दोनों पार्ट आप देख लोगे तो विवाह ऑलमोस्ट जनजातियों में कैसा होता है और कौन-कौन सी जनजाति में क्या-क्या विशेष बात आपको ध्यान रखनी है, ये आपका क्लियर हो जाता है। ठीक है, तो चलिए आज हम लोग उसी को आगे बढ़ाते हैं। वही श्रृंखला का आज दूसरा पार्ट है, तो आप चलिए जितने भी विवाह बचे हुए हैं उन पर एक नज़र डालते हैं। ठीक है, तो कौन-कौन से विवाह बचे हैं, तो इसके बाद चार विवाह हमने किए थे। आज हम लोग देखेंगे सहपलायन विवाह। सहपलायन विवाह, ठीक है, इसी को क्या कहा जाता है और उड़हरिया विवाह, उड़हरिया विवाह। ठीक है, बैगा जनजाति में इसी विवाह को क्या बोलते हैं? बैगा जनजाति में चोरी विवाह या चोर विवाह, चोरी विवाह। ठीक है, इसके अलावा कोरकू जनजाति में क्या बोलते हैं? तो कोरकू जनजाति में सहपलायन नहीं, पलायन विवाह बोलते हैं। कौन सा विवाह? पलायन विवाह। ठीक है, इसके अलावा और कौन सी जनजाति में? तो अबूझ माड़िया, अबूझ माड़िया जनजाति में क्या बोला जाता है? तो मैंने बताया था आपको, बिशेर या बिथेर, है ना, दो शेर, ठीक, बिथेर विवाह। ठीक है, तो सहपलायन विवाह बोलिए, उड़हरिया विवाह बोलिए, चोरी विवाह बोलिए, सब के सब पलायन विवाह अबूझ माड़िया बिथेर जनजाति, विशेष रूप से आप ध्यान रखिएगा। ठीक है, सभी में एक्चुअल में भाग कर ही सह पलायन, पलायन मतलब भाग जाना, सह मतलब साथ में। ठीक है, और ये सभी जनजातियों में लगभग लगभग आप मान के चलिए सभी जनजातियों में प्रचलित है। और मैं यदि ये कहूँ सभी जनजातियों में, और मैं यदि ये कहूँ तो ये अतिशयोक्ति नहीं होगी कि ये सभी जनजातियों में क्या, पूरे भारत की सभी जातियों में और पूरे भारत में और विश्व में तो है ही। तो ये विवाह जो है वो पूरी जगह प्रचलित है। ठीक है, तो आप देखे होंगे पास पहाड़े मोहल्ले में, है ना, तो वो धर के भागने की प्रक्रिया है ही, उसी को ही हम सहपलायन विवाह कहते हैं या पलायन विवाह कहते हैं। ठीक है, जब एक स्त्री एक पुरुष प्रेम करते हैं, अब यहाँ पर दो तीन चीज आपको समझने वाली बात है। सहपलायन क्या, क्या दोनों के दोनों कुंवारे हैं तो भगेंगे, ऐसा है क्या? कि लड़का शादीशुदा है लड़की अविवाहित है तो भगेंगे क्या, ऐसा है क्या? तो ऐसा नहीं है। एक लड़का एक लड़की चाहे शादीशुदा हो चाहे ना हो, कोई दिक्कत नहीं है। अगर भग जाते हैं तो उसको सहपलायन विवाह ही बोलते हैं और कई जगह उसी को उड़हरिया विवाह भी कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए चोरी विवाह भी वही, अब चोरी विवाह बैगा जनजाति में चोरी विवाह कुछ अलग से नहीं दिया है, ठीक है। तो चोरी विवाह भी वही है, है ना। अब चोराग भाग जाई थोड़ी जी, अब टुरा टुरिल थोड़ी चोराग भाग जाई, अब सत्तर अस्सी किलो टुरिल चोराग कैसे भागी या टुरिया टुरल चोराग कैसे भागी, है ना। तो चोरी विवाह जो है वो सहपलायन विवाह, चोरी से विवाह, छुपके से विवाह है, चोरी का अर्थ है, ठीक है। अब पलायन तो आप जानते हैं, बिथेर अबूझमाड़िया जनजाति में डीपली में हमने बताया हुआ है, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। अब देखिए उड़हरिया विवाह, तो बैगा जनजाति में एक विशेष प्रकार का उड़हरिया विवाह प्रचलित है। बैगा जनजाति में क्या प्रचलित है? तो बैगा जनजाति में एक शादीशुदा स्त्री, ठीक है, बैगा जनजाति का आप ध्यान रखेंगे, चोरी विवाह सहपलायन है, दोनों साथ भागना। लेकिन बैगा जनजाति में जो उड़हरिया विवाह है वो उड़हरिया विवाह इस प्रकार से होगा। कैसे होगा? तो यहाँ पर एक शादीशुदा, शादीशुदा लड़की किसी और को पसंद करती है, ठीक है, शादीशुदा लड़की किसी अन्य पुरुष को पसंद करने लग गई, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए यहाँ पर हमारा जो कल्चर है जनजातियों में हर प्रकार की शादी को मान्यता लगभग मिलती रहती है, ठीक है। तो यहाँ पर वो टेंशन वाली बात नहीं है कि वो होगा कि नहीं होगा, कि मान्यता मिलेगी नहीं मिलेगी, ये सारी चीज़ें वाला टेंशन नहीं है, ठीक है। तो आप याद रखिएगा क्या कि उड़हरिया में शादी, उड़हरिया में जो है वो शादीशुदा स्त्री क्या करती है, अन्य पुरुष को पसंद करने लग जाती है, तो वो क्या करेगी, उसके घर चली जाएगी, ठीक है। किसके घर? जिसको वो पसंद करती है उसके घर। अब ये लड़की इसके घर आ जाएगी तो क्या करेगा, तो यहाँ पर इस लड़की के, इस लड़की का जो देवर रहता है, मतलब उस लड़के का भाई देवर, वो इसके ऊपर क्या करेगा, गरम पानी डालेगा। देवर क्या करेगा, गरम पानी डालता है, गरम पानी, ठीक है। अब ये लड़की के घर च-, लड़की जो है लड़के के घर चली गई है, मतलब शादीशुदा में तो प्यार करता हूँ, बहुत प्रेम चलते ना, शादीशुदा के बाद भी प्रेम चलते रहता है, ठीक है। कई बार आप न्यूज़ सुनते होंगे, है ना, तो खैर उसमें नहीं जाते हैं अपन। तो यहाँ पर शादीशुदा लड़की जो है वो उसके घर जाती है किसी पुरुष के, और वहाँ पर जो उसका देवर रहता है उस पर गर्म पानी डालता है।
ठीक। तो यहाँ पर कई बार पढ़ाते समय बच्चों की ये क्वेश्चन आता है कि सर गर्म पानी तो जल नहीं जाएगी, तो भैया उबलत हुए नहीं डाले मानसे है छिला जाए जर जाएगी क्या, है ना। गर्म पानी कुनकुना पानी जी, हल्का सा, और गर्म पानी जब डाल दिया जाता है तो गर्म पानी डालने के बाद ऐसा माना जाता है कि लड़की जो है वो क्या हो गई, शुद्ध हो गई है, अब वो पुराने रिश्ते से जो है वो वापस आ गई है, ठीक है। इस प्रकार से एक यहाँ पर मान्यता चलती है, ठीक। शुद्ध हो गई, अब उसके घर में उसकी जो है एक्सेप्ट कर लेते हैं और संबंधित जो पुरुष जिससे ये पहले विवाह की थी उसको जो है वो क्या देते हैं, सूचना देते हैं, ठीक है। सूचने के पश्चात वो लड़की जो है वो सरपंच को बुलाया जाता है और बुलाकर फिर उसको पुराना जो पति रहता है उसको क्या दिया जाता है, उसको हर्जाना दिया जाता है, ठीक है। जो भी हर्जाना वहाँ पर निर्धारित हो, दो हज़ार, तीन हज़ार, गाय जो भी हो, वो वधु मूल्य दिया था, इसलिए इसको भी हर्जाना दिया जाएगा। और हर्जाना देने के बाद वहीं पर मंडप गड़ाया जाएगा। मंडप गड़ाने के बाद बढ़िया शादी करवाई जाएगी, सब लोग बैठ के बढ़िया भोजन वोजन करेंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से उड़हरिया विवाह जो है बैगा जनजाति में विशेष रूप से प्रचलित है, इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये कौन कौन सी जनजाति में होता है, तो ध्यान रखिए ये सभी जनजाति में होता है। सहपलायन बैगा में चोरी, कोरकू में पलायन विवाह, अबूझमाड़िया में इसी को बिथेर विवाह के नाम से हम जानते हैं, ठीक है। तो मेरे ख्याल से ये चीज़ें आप लोगों को बहुत अच्छे से जो है वो समझ में आ गया होगा। चलिए अब आगे चलते हैं, आगे हम डिस्कस करेंगे एक और विवाह जो है अपहरण विवाह। अपहरण विवाह, इसी को गोंड जनजाति में, गोंड जनजाति में क्या कहा जाता है, पायशोतुर विवाह। पायशोतुर विवाह गोंड जनजाति में क्या कहते हैं इसको, पायशोतुर विवाह। क्या है, सिंपल है, ये भी चोरी विवाह जैसे ही होता है, सहपलायन विवाह जैसे ही होता है। बट देखिए सहपलायन विवाह में क्या होता है कि लड़का और लड़की जो है वो प्रेम करते रहते हैं, ठीक है, और प्रेम करते रहते हैं तो घर वाले नहीं मानते तो उन लोग को भाग कर शादी करनी पड़ती है। अब भागते हैं तो क्या करते हैं, ये किसी मित्र के यहाँ, अपने दोस्त के यहाँ रुकेंगे या कोई रिश्तेदार जो सपोर्ट कर रहा होगा इनकी शादी को, पहले जाना थे ट्रुक ट्रक चला थे भागने वाला है, है ना, तो उसको सपोर्ट जो कर रहा होगा जो रिश्तेदार, उसके यहाँ भाग कर चले जाएंगे। अब वहाँ पर जाने के बाद कुछ दिन बिताते हैं, मतलब।
प्रोसेस सात आठ दिन बिताने के बाद क्या होता है कि उसके घर में मैसेज भिजाया जाता है, ल, ल, लड़की वाले के घर में भी और लड़के वाले के घर में भी, दोनों के घर में मैसेज भिजवाया जाता है कि हम लोग जो है वो शादी वादी कर लिए हैं। तो दोनों लड़का और लड़की के घर वाले तैयार हो जाते हैं, रेडी हो जाते हैं और दोनों को वापस बुलाकर फिर प्रॉपरली जैसे शादी होता है सामान्य विवाह, उसी प्रकार से विवाह करवा दिया जाता है। लेकिन यहाँ पर आप याद रखेंगे अपहरण विवाह और पायसोतुर विवाह, ये भी जो है ये भी सहपलायन टाइप का ही विवाह है। यहाँ पर सिर्फ एक डिफरेंस आप याद रखेगा, अपहरण विवाह जो होता है जिसको गोंड जनजाति में हम लोग पायसोतुर विवाह कहते हैं, इसमें वो शादीशुदा के बाद परिवार वाले एग्री नहीं होते। इनकी शादी, ये भाग कर तो शादी कर ली, लेकिन ये परिवार वाले, इसके परिवार वाले, परिवार की मर्जी नहीं होती है इसमें, ठीक है, परिवार की मर्जी नहीं होती, मतलब इनके परिवार वाले नहीं मानते हैं, ठीक, इसीलिए इसको अपहरण विवाह या पायसोतुर विवाह। ये देखिए, ये पहले नियम चलता होगा, लेकिन आजकल जो है बहुत सारी जगह में शिथिलता बरती जाती है। अब परिवार वाले भी मान रहे हैं और एक्सेप्ट भी कर रहे हैं। लेकिन अपहरण विवाह अगर पायसोतुर विवाह आपसे पूछा जाता है तो आप इसी प्रकार से जो एक्सप्लेनेशन मैंने बताया उसी प्रकार से आप लिखेंगे, ठीक है। मेरे ख्याल से ये भी आप लोगों का क्लियर हो गया, ठीक। एक और विवाह है इसी से संबंधित विवाह, उसको हम इसी में देख लेते हैं, भगेली विवाह। भगेली विवाह, ठीक है। भगेली विवाह कौन सी जनजाति में प्रचलित है? तो ये भी गोंड जनजाति में। कौन सी जनजाति में? गोंड जनजाति, ठीक है। अब क्या होता है कि एक लड़का और एक लड़की प्रेम में सराबोर, ए मैं तोला अब्बड़ मया करथा हूँ, ते मोला अब्बड़ मया करथस, और घर वाले मन ह राजी नहीं है तो का करबो, भगेली भाग जबो, ठीक है। तो एमे भगेली स्त्रीलिंग है तो भागेगी कौन? लड़की, ठीक है। भगेली है तो भागेगी कौन? लड़की, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब वो भाग कर रात्रि में, अब ये पूरा सेटिंग का मामला रहता है, लड़का लड़की का प्रॉपरली सेटिंग होगा कि ये का बेराबे ऐसे करबे तो पूरा कहानी ओकरे अंदर चलते, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान रखिएगा कि लड़का जो है, लड़की जो है वो लड़के के घर रात को भागकर आ जाएगी। ये है लड़का का घर है ना, ऐसे रहता है, पहले ऐसे रहता था ये। यहाँ पर ये खपरा लगा रहता था। आप खपरा समझ रहे हैं? नहीं समझ रहे होंगे तो आप मैसेज कर दिए गए, बता देंगे खपरा, ठीक है। पहले जो घर बनते थे ऊपर खपरा जो मिट्टी का बनाया जाता था वो लगता था, छानही जिसको बोलते हैं जी, ठीक है। और छानही में ओरछा निकला रहता था, इसको क्या बोलते हैं, ओरछा, ठीक है। इस प्रकार से ओरछा निकला रहता था ताकि पानी गिरकर थोड़ा सा दूर आ जाए, है ना। तो आप जानते होंगे और नहीं जानते होंगे तो बता दीजिएगा, ठीक। और वैसे भी आप लोग तो कमेंट करने में माहिर, मतलब कर्तव्य वाला बात तो है ही नहीं कि चलो इतनी अच्छी चीज़ मिल रही है तो अप्रिशिएट किया जाए, कोई बात नहीं, आप आनंद लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा कि यहाँ पर क्या हुआ कि वो लड़की रात को आ गई लड़के के घर। अब यहाँ पर लड़की जो है वो खड़ी हो जाती है, है ना। यहाँ पर ये लड़की खड़ी हो गई। अब खड़ी हो गई तो लड़का को पता है, लड़का उसी समय क्या करेगा, छानही में चढ़ेगा, एक लोटा पानी धर के कहाँ चढ़ेगा, छानही में। छानही मतलब छानही में पहली चढ़े पर सीढ़िया आए भैया, वही सीढ़िया में चढ़ के छानही में चढ़न, ठीक है। तो छानही में चढ़ेगा लड़का और यहाँ से जो है वो पानी डालेगा। अब वो पानी डालेगा तो आप छानही वाला घर देखे होंगे, उसमें लाइन बना रहता है, नाली बनी रहती है पानी जाने के लिए। तो उसी नाली के नीचे ही जहाँ पर ये पानी डालेगा, ये लड़की यहीं पर खड़ी रहेगी और इसी के ऊपर ही जो है वो पूरा पानी गिरेगा, मतलब पानी ये अपने ऊपर ले लेती है। तो ये समझा जाता है कि लड़की जो है वो अब शुद्ध हो गई है, ठीक है। तो वो पानी अपने ऊपर ले लेगी। इसके बाद जो है वो ओकर दाइल पहले बता रही थी लड़का के, है ना, मैं बताया ना पहले से प्री सेटिंग है। लड़का के दाइल पहले बता रही थी कि ऐसे ऐसे बात है, तब पानी वानी डायरेक्ट बाद हो जाते शुद्धता, तहन लड़की ला जो है वो घर बुला लिए जाते, ठीक है। अब घर बुलाने के बाद फिर इसकी सूचना मुखिया को या जो भी ग्राम का मुखिया है, सरपंच है, उसको दी जाती है। वो संबंधित लड़की के घर में ये मैसेज भिजवा देता है कि आपकी लड़की जो है वो भगेली हो गई है, भाग गई है और इसके यहाँ इससे शादी करने जा रही है। तो उसके घर वाले आते हैं, लड़की के घर वाले, कुछ पैसा वगैरह, वधु मूल्य वगैरह उसको दिया जाता है, हर्जाना दिया जाता है और मैक्सिमम केसेस में लड़की के माता-पिता स्वीकार कर लेते हैं और वहीं पर फिर रात्रि में मंडप गाड़ा जाता है और मंडप गाड़ के फिर उनकी शादी करवाई जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है वो क्या चलता है, यहाँ पर विवाह संचालित होता है, ठीक। इस प्रकार से आप ध्यान रखिएगा। चलिए, तो ये हो गया नेक्स्ट विवाह हमारा।
भगेली विवाह। और कौन सी जनजाति में प्रचलित है? तो गोंड जनजाति में प्रचलित है। देखिए और भी इसके रिचुअल्स हैं, बहुत सारे रीति रिवाज हैं, मैं उतना ही लिखा रहा हूँ जितना आपको एग्जाम में काम आए, चाहे आप कोई भी एग्जाम दे, cgvyapam, cgpsc का कोई भी एग्जाम। इसके और भी रिचुअल्स हैं। नेंग नांगर अब्बड़ होथे छत्तीसगढ़ के विवाह में, है ना, तो नेंग नांगर यूं भराए पड़े हैं, अब्बड़ नेंग नांगर है, लेकिन हमला का करना है, हमला उतके पढ़ना है जतका हमला। अब एक एक शादी के डिटेल में जाबे तो बहुत सारा है, ठीक है। वो खड़े होके शादी करते हैं, हल्दी फेंकते हैं, उसके ऊपर पानी डाल देते हैं और शादी हो जाता है। एक से एक शादी है, तो मैं वो सब नहीं बताने वाला, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट आपके लिखने के लिए काम आएगा वो सारी चीज़ें हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक। तो ये भगेली विवाह मेरे ख्याल से आप लोगों का क्लियर हो गया। तो चलिए नेक्स्ट विवाह की ओर चलते हैं। इसके बाद हम लोग जो डिस्कस करेंगे वो है पैठू विवाह। पैठू, अब इसका बड़ा लफड़ा है पैठू विवाह, ये है क्या, तो इसको आप समझिएगा ये क्या है। तो ये है आपका पैठू विवाह। कौन सी जनजाति में? तो बैगा जनजाति में इसको पैठू विवाह कहते हैं। और कौन सी जनजाति में? गोंड जनजाति में पैठू विवाह कहते हैं। और कौन सी जनजाति में? तो कमार, कमार जनजाति में, और भूंजिया, भूंजिया जनजाति में, और पहाड़ी कोरवा, पहाड़ी कोरवा जनजाति में। तो इन जनजातियों में इसको पैठू कहा जाता है। इसके अलावा बिरहोर में, बिरहोर जनजाति में और पंडो जनजाति में इसे ढुकू कहा जाता है, ढुकू, ढुकू, ठीक है। और इससे और भी, अ, नाम से जानते हैं हम लोग क्या, पैठुल, पैठुल भी कहा जाता है इसको, ठीक है। इसके अलावा जबरदस्ती विवाह भी कहा जाता है इसको, जबरदस्ती विवाह, जबरदस्ती विवाह। और कहीं कहीं पर घरघुस्सी बोल देते हैं, परंतु घरघुस्सी कोरकू जनजाति में अलग होता है, इसको मैं बात करूंगा। इसमें भी घर में घुसते हैं लेकिन ये थोड़ा सा अलग इसमें चलेगा, ठीक है। अब देखिए पैठू विवाह, पैठुल विवाह, ढुकू विवाह, इसी को ही हठ विवाह भी बोलते हैं। ढुकू विवाह को ही क्या बोलते हैं? हठ विवाह। इसी को ही जबरदस्ती विवाह भी बोल देते हैं कहीं कहीं पर। क्या बोलते हैं? जबरदस्ती विवाह, जबरदस्ती। देख भाई यहाँ का होथे, जो लड़की है वो हा कोनो लइकल पसंद करत, कोनो लड़कल पसंद करत है, ओखर घर जा रात के जाके का हो जही, खुसर जही, ठीक है। जेन लड़कल पसंद करत है ओखर घर जाके रात के खुसर जही, ठीक। और वहाँ जाने के बाद।
जिसको पसंद करती है, ठीक है, जिसको पसंद करती है उसके ऊपर हल्दी छिड़क देगी, ठीक, हल्दी छिड़क देगी तो इसको ये कंफर्म हो जाएगा कि ये जो है वो फलाना से प्यार करत रही से और शादी करे बार आए है, ठीक है। तो हल्दी ओकरे ऊपर छिड़की जेला वो पसंद करते, जेकर सन वो शादी करना चाहते। ये बैगा जनजाति में विशेष प्रकार से आप याद रखेंगे, ठीक है। बैगा जनजाति का पैठुल विवाह जो है वो मैं डिस्कस कर रहा हूँ। बाकी, अ, बाकी जगह भी अलग-अलग प्रकार से होता है, आप थोड़ा सा इसको अलग से समझने का प्रयास करेंगे। देखिए बैगा जनजाति में जो मैं डिस्कस कर रहा हूँ वो बैगा जनजाति का है। अब वहाँ पर हल्दी छिड़क देगी और उसके बाद जो है वो, अ, वहीं पर बैठ जाएगी, है ना, और वहीं पर बैठ जाएगी मतलब इसका क्या है कि वो उसके सास ससुर के सामने कि मैं इसी से शादी करूंगी और जब तक शादी नहीं करवाओगे यहीं पर बैठी रहूंगी, ये वाला कहानी रहता है, ठीक है। जबरदस्ती घुस गए, इसीलिए उसको हठ विवाह, जिद्दी, मैं एकरे संग शादी करूँ। अब यहाँ पर देखिए लड़का लड़की ठीक है और प्यार करत रही ओकरे संग शादी करही, और लड़का ओकर प्यार, और प्यार नहीं करत ता कैसे करही, तो थोड़ा से लोचा वाले काम है, है ना। तो यहाँ पर थोड़ा सा इधर उधर वाली बात होती है, लेकिन अधिकतर जो केसेस में ये देखा जाता है कि दोनों एक दूसरे को पसंद करते रहते हैं, ठीक। तो यहाँ पर अब जाके वो हल्दी छिड़क देगी और उसके बाद फिर उसके, अ, गांव के मुखिया को बुलाया जाएगा, बुला के उसको बताया जाएगा कि ऐसा ऐसा है भाई, ये यहाँ ही है, ऐसा ऐसा करी है, ये पैठुल हो गई है अब यहाँ की। तो वो जो है वो उसके घर में, लड़की वाले के घर में मैसेज भिजवा देगा कि तोर बेटी यहाँ पैठुल हो गई है। अब उन लोग समझ जाते हैं पैठुल हो गया है मतलब, ठीक है। अब उसके बाद क्या करते हैं, ये वापस आ जाते हैं, अ, मैसेज भिजवा देते हैं और वो लड़-, लड़की के जो माता पिता वहाँ पर आते हैं, लड़की के माता पिता को वधु मूल्य के स्वरूप, हर्जाने स्वरूप कुछ दिया जाता है और वहीं पर जो है फिर, अ, मड़वा गाड़ा जाता है। मड़वा समझ रहे हैं, है ना, मड़वा गाड़ दिया जाता है और मड़वा गाड़ कर जो है वो क्या किया जाता है, शादी किया जाता है, ठीक है। दोनों की शादी जो है वो संपन्न करा दी जाती है, ठीक। किसके द्वारा, किसके द्वारा, तो ये जो है वो मुखिया के द्वारा, ठीक। अब देखिए ये मैंने बैगा जनजाति का बताया, अन्य जनजातियों में भी कुछ अलग-अलग प्रकार से थोड़ा बहुत चेंज करके प्रचलित रहता है। अन्य जनजातियों में आप देखेंगे तो लड़की जो है किसी लड़के के घर घुस जाएगी और हठ, हठ मतलब जिद, जिद करेगी कि मैं इससे शादी करना चाहती हूँ और इसी से करूंगी, करवाबे तभे जाऊँ, नहीं करवाबे तो नहीं जाऊँ। यही की थे घर घुस्सी विवाह, हठ विवाह, ठीक है, जबरदस्ती विवाह। तो भैया किसी भी जाके इसने थोड़ी मैं सलमान खान से शादी करूँ, ऋतिक रोशन, नहीं हो सका ना भाई, है ना। तो ये जनजातियों में विशेष प्रचलित है, ठीक, इसको याद रखिएगा। तो ये मैंने बैगा का समझा दिया आपको, अन्य जनजातियों में समझा दिया, इसी को ही पैठुल या जबरदस्ती विवाह भी कहते हैं। अब आप देखिएगा घरघुस्सी विवाह, ये घरघुस्सी विवाह किसमें कहा जाता है? कोरकू जनजाति में। अब इसमें थोड़ा सा अलग प्रकार से ये चलेगा, क्यों चलेगा देखिए, एक लड़का और एक लड़की में क्या रहता है? प्रेम, प्रेम रहता है, ठीक है, प्यार करत है, घूमत है, फिरत है, खेलत है, खावत है, है ना, एंजॉय करत है। तो प्रेम के समय क्या हो जाता है, दोनों के बीच यौन संबंध स्थापित हो जाते हैं। क्या हो जाता है? यौन संबंध स्थापित हो जाते हैं। किसके किसके बीच? लड़की और लड़का के बीच, ठीक, यौन संबंध स्थापित हो गए। अब लड़की बोली कि चल शादी करबो, है ना, तो लड़का जो है वो मना कर देता है, नहीं मैं नहीं कराऊं। तो ऐसे में क्या करेगी, ऐसे में जो है वो लड़की क्या करती है, <clears throat> उसके घर घुस जाती है और उसके घर में जाकर जो है वो, अ, बैठ जाती है और सारा किस्सा बताती है और मैं शादी करवा करके उसके घर में ज़बरदस्ती घुस जाती है और वहीं पर रहकर जो है वो अपना जीवन यापन करने लगती है। कौन सी जनजाति में? कोरकू जनजाति में, इसको आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसी कोरकू जनजाति में इसी को ही हम घरघुस्सी विवाह कहते हैं। मेरे ख्याल से आप लोगों को चीजें जो है वो बहुत अच्छे से समझ में आ गई है, ठीक है। तो चलिए अब नेक्स्ट पैठू विवाह हो गया, अब अगले विवाह की ओर चलते हैं। अगला जो विवाह है दोस्तों वो है दूध लौटावा विवाह। अगला विवाह क्या है तो वो है दूध लौटावा विवाह। अब ये दूध लौटावा विवाह कौन सी जनजाति में प्रचलित है, तो ये अल्प, अ, थोड़े बहुत में देखें तो ये गोंड जनजाति में विशेष रूप से प्रचलित है, ठीक है। अब ये दूध लौटावा मेरे ख्याल से आप सभी समझ ही रहे होंगे क्या। <clears throat> दूध लौटावा, दूध लौटावा विवाह क्या होता है, तो दूध लौटावा मतलब दूध एक दूसरे को लौटाना। तो इसमें ये थोड़ा सा गोंड जनजाति में ही प्रचलित है। कौन सी जनजाति में? गोंड जनजाति में प्रचलित है। और इसमें क्या होता है, तो इसमें ममेरे, ममेरे फुफेरे भाई बहन में शादी हो जाती है। क्या होता है? ममेरे फुफेरे भाई बहन में शादी हो जाती है, ठीक है। मामा फूफक भाई बहनी जी, म-, मामा के बेटा फूफक बेटी बेटा मन का भाई बहनी रहते नहीं, तो वही भाई बहनी मन के का करवा दिए जाते, शादी करवा दिए जाते, ठीक है। उसी को कहते हैं दूध लौटावा विवाह। हालांकि आज की परिस्थिति में देखें तो ये बहुत ही कम मात्रा में जो है वो प्रचलित है, बहुत कम देखने को ऐसा मिलता है, ठीक। तो इसी को ही कहते हैं दूध लौटावा विवाह, और विशेषकर गोंड जनजाति को ही आप याद रखेंगे, ठीक है। अब इसके बाद देखिए गंधर्व विवाह। गंधर्व विवाह, तो ये गंधर्व विवाह कौन सी जनजाति में? परजा जनजाति में, ठीक है। गंधर्व विवाह कौन सी जनजाति में? तो परजा जनजाति में विशेष रूप से फेमस है। लड़की लड़का एक दूसर ला पसंद करत है और दोनों जन एक दूसर ला वरण कर लिस। वरण कर लिस मतलब धारण कर लिए, मैं ते मोरस और ते मैं तोरा, ठीक है, शादी कर लिए, तो उसी को ही कहते हैं क्या? गंधर्व विवाह, ठीक है। इसी को ही क्या कहते हैं हम लोग? गंधर्व विवाह कहते हैं, याद रखिएगा। लेकिन एक अन्य जनजाति में, ठीक है, एक अन्य जनजाति में हम बात करें तो इसे ही कोरकू जनजाति में देखिए, कोरकू जनजाति में, कोरकू जनजाति में क्या कहा जाता है? तो कोरकू जनजाति में इसी को ही पोटा या पाटो विवाह, ये दोनों अलग-अलग स्पेलिंग में लिखा हुआ अलग-अलग जगह मिला है, तो आप दोनों को याद रखेंगे, पोटा या पाटो विवाह। अब यहां पर क्या होता है, कोरकू जनजाति में विशेष रूप से आप ध्यान रखिएगा, कोरकू जनजाति में जो शादीशुदा स्त्री है, ठीक है, उसका भी जो है वो विवाह करवाया जाता है, ठीक है। कोरकू जनजाति में शादीशुदा स्त्री जो है वो किसी, अगर किसी अन्य को पसंद करती है, ठीक है, तो उसका भी विवाह जो है वो करवा दिया जाता है। कब करवाया जाता है देखिए, तो इसके कंडीशन को ध्यान रखेंगे, ठीक। पुनर्विवाह है ये, पोटा विवाह, पाटो विवाह, पुनर्विवाह है, मैं लिख देता हूं पुनर्विवाह। कब करेगी लड़की? जब उसके पति की मृत्यु हो जाती है। पति की क्या हो गई? मृत्यु हो गई, तो वो दूसरी शादी करेगी, या किसी अन्य अमीर व्यक्ति को पसंद कर रही है, पसंद कर रही है तो भी उसकी शादी जो है वो करवा दी जाती है। कोई दिक्कत वाली बात यहां पर नहीं है। बस क्या किया जाता है कि जो उसका पुराना पति है, ठीक है, पुराना पति है, तो उसको क्या देना पड़ेगा उसको, क्योंकि वो वधु मूल्य देकर लाया था, इसीलिए इसको भी जो है वो वधु मूल्य या कुछ, अ, पैसे वगैरह या जो भी धान फसल वगैरह जो भी कुछ उसको हर्जाना उस जिस समाज में चल रहा होगा वहां पर उसको देना पड़ता है। तो कोरकू जनजाति में जो भी चल रहा होगा उसके हिसाब से ये वधु मूल्य देगा और हर्जाना देगा और जो है उसकी शादी करवा दी जाएगी। इससे कोई भी टेंशन नहीं होने वाला है। इसी को ही पोटा विवाह या पाटो विवाह कहा जाता है, ठीक है। इसी को क्या कहते हैं हम? पोटा विवाह या पाटो विवाह कहते हैं। इस बात को आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्लियर है, आया समझ में? ठीक। तो यहां पर कोरकू जनजाति में गंधर्व विवाह, परजा जनजाति में कोरकू जनजाति में पोटा विवाह। इसमें वरण जो है वो शादीशुदा स्त्री करती है, चाहे उसकी पति की मृत्यु हो गई या किसी अन्य व्यक्ति को वो पसंद कर रही हो, तो दोनों कंडीशन में जो है वो कोरकू जनजाति में ये विवाह करा दिया जाता है और कुछ वधु धन दिया जाता है। पुराना पति अगर जीवित है तो उसको, पति की मृत्यु हो गई तब तो कोई बात ही नहीं है, ठीक। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट विवाह की ओर चलते हैं हम लोग और देखते हैं। गंधर्व विवाह हो गया, अब एक विवाह और, चढ़ विवाह। चढ़ विवाह तो क्या है ये चढ़ विवाह? देखिए चढ़ विवाह क्या है, तो चढ़ विवाह में, चढ़ विवाह कौन सी जनजाति में होता है मित्रों? तो ये लगभग सभी जनजाति में होता है, लेकिन बैगा और विशेष रूप से गोंड में जो प्रचलित है ये मैं बता रहा हूँ। चढ़ विवाह जो है वो सभी जनजातियों में, ठीक है, सभी जनजातियों में। लेकिन ये जो प्रचलित है, जो मैं अभी स्टोरी सुनाने वाला हूँ, वो विशेषकर बैगा और गोंड जनजाति में प्रचलित है। क्या होता है तो यहाँ पर लड़के के घर वालों को नियुक्त किया जाता है, ठीक है, लड़के को, लड़के के घर वालों को नियुक्त किया जाता है कि यहाँ पर कौन-कौन वहाँ शादी के लिए जाएगा, उसके पिताजी या जो भी घर में बड़े हैं वो। तो जो शादी के लिए जाते हैं, लड़की के घर जो शादी के लिए जाएंगे, वो क्या करेंगे, वो अपने कंधे पर, ठीक है, रस्सी में या गमछे में बांध के दो बोतल महुआ, बे बिना महुआ के शादी कैसे हो जाए, है ना, बिना महुआ उनके संस्कृति में है, तो महुआ दो बोतल लेके जाते। अब जाते महुआ दो बोतल लेके कोनो लड़की वाले घर पता चलिस कि लड़की हावय तो वहाँ चल दिस। अब वहाँ जाए के बाद लड़की वाले मन तक वो समझ जथे, का समझ जथे कि हाँ ये शादी के बातें करे बर आए है, ठीक है, का करे बर आए, शादी की बात करे बर आए, ठीक है भाई बैठा रहो, हाल चाल पूछी, थोड़ा देर डिस्कशन होता है ते कैसे का हाल चाल है, है ना। और उसके बाद फिर वो लोग मुद्दे पे आते हैं। मुद्दे में इस प्रकार आते हैं कि मुझे लड़के वाले के तरफ से कहा जाता है कि मुझे प्यास लगी है, ठीक, तो उन लोग समझ जाते हैं कि अब ये शादी की बात करना चाह रहे हैं, ठीक। अब उसके बाद क्या होता है कि लड़की को बुलाया जाता है, हम अपनी बेटी को बुलाते हैं, पूछ लेते हैं। तो लड़की जब वहाँ पर आती है तो लड़के वाले फिर कहते हैं मुझे प्यास लगी है, ठीक है। अब यहाँ पर जब लड़की कहती है कि मैं कुछ नहीं जानती, आप शराब पीजिए, मद्य पीजिए, ठीक है, वो अपने लैंग्वेज में बोलती है मैं कुछ नहीं जानती, आप मद्य पीजिए। इसका मतलब ये सेंटेंस आने का मतलब है कि लड़की जो है वो मना कर रही है, ठीक है। मैं कुछ नहीं जानती, आप मद्य पीजिए, इसका मतलब लड़की जो है वो मना कर रही है। यदि उसका सेंटेंस ये आता है कि मेरे से क्या पूछते हो, मद्य पीजिए या शराब पीजिए। इसका मतलब वो लड़की एग्री है। अब लड़की का जवाब दोनों कंडीशन में जैसे भी आता है, अगर वो एग्री है तो वहाँ पर फिर वहाँ खाना वाना बनाया जाता है, वो दो बोतल शराब लाया था जो महुआ का, उसको निकाला जाता है, पिया जाता है। पंद्रह दिन बाद जो है वो उसकी सगाई करवाई जाती है और उसके बाद फिर उसका शादी वैसे ही विधि विधान से करवाया जाता है जैसे प्रचलित है, ठीक है। तो इस प्रकार से चढ़ विवाह जो है वो बैगा और गोंड जनजाति में विशेष रूप में देखा जाता है, जिसको मैंने बताया है। अन्य जनजातियों में भी प्रोसीजर चलता है, मैंने बताया ना कई सारी जनजातियों में कई सारी टाइप का प्रोसीजर है। तो कई लोग दो बोतल महुआ लेके जा रहे हैं कि कोई बिना महुआ के जा रहा है, वो अलग-अलग कंडीशन पर डिपेंड करता है अलग-अलग जनजातियों के, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा चढ़ विवाह, ठीक है, बैगा और गोंड जनजाति में विशेष और सभी जनजातियों में ये विवाह प्रचलित है। आ गया समझ में? ठीक, चलिए आगे देखते हैं आगे और विवाह। अच्छा, ये चढ़ विवाह हो गया, इसके बाद जो है वो बैगा जनजाति में एक और विवाह होता है जिसे उठवा विवाह कहते हैं। क्या कहते हैं? उठवा विवाह। अब ये क्या प्रोसीजर है? ये भी बैगा जनजाति में। अब यहाँ पर उठवा विवाह चढ़ विवाह का ठीक विपरीत है। यहाँ पर लड़के वाले जो हैं वो लड़की के घर में गए थे और सारा प्रोसीजर हुआ था, और यहाँ पर क्या होगा, लड़की वाले लड़के के घर जाएंगे और सारा प्रोसीजर होगा, ठीक है। लड़की वाले जाएंगे लड़के के घर और जो प्रोसीजर चलता है वो उसी प्रकार से चलेगा जैसे हम लोगों ने चढ़ विवाह में देखा था, ठीक है। वही शराब बोतल लेके जाना और वही सारी चीजें होगा, और उसी प्रकार से फिर अगर दोनों का जम गया तो फिर वो शादी करवा दी जाती है। इसमें जो खर्चा है वो लड़के वाले उठाते हैं शादी का, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। उठवा विवाह में खर्च जो है वो लड़के वाले उठाते हैं, लड़के वाले, ठीक है। तो इसको ध्यान रखिए, क्लियर है। बैगा जनजाति, चढ़ विवाह उठवा विवाह एक दूसरे को रिलेट करके पढ़ेंगे तो चीजें जो है वो लॉन्ग टाइम तक याद रहेगी, अन्यथा फिर भूलने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। चलिए आगे हम बात करें नेक्स्ट, तो आटो साटो विवाह। आटो साटो विवाह किस जनजाति में प्रचलित है? तो ये मुख्य रूप से कोरकू जनजाति में, कोरकू जनजाति में। ये क्या है? तो ये है दोस्तों बिना गोनम का विवाह, बिना गोनम का विवाह। और मैंने बताया था कि ये गोनम क्या है, है ना। हमने पढ़ा था गोनम वधु मूल्य, खर्ची, सूख भरना, पारिंग धन क्रय करना, ये सारी चीजें जो है वो लड़की के बदले दिया जाने वाला, लड़की के घर वालों को जो पैसा दिया जाता है, जो धन धान्य दिया जाता है, उसी को हम क्या कहते हैं, गोनम कहते हैं। तो कोरकू जनजाति में जो बिना गोनम का विवाह होता है उसे आटो साटो विवाह कहा जाता है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। आटो साटो, भाटो मत जोड़ देना, आटो साटो विवाह कोरकू जनजाति में। क्लियर है? मेरे ख्याल से ये आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, चलिए एक विवाह और बचा है, एक विवाह और बचा है, वो भी गोंड जनजाति में, जिसको हम पठौनी विवाह कहते हैं। पठौनी विवाह कौन सी जनजाति में? तो गोंड जनजाति में। देखिए, आप लोग कभी-कभी सोचते हैं ना कि लड़कियां खासकर सोचती हैं कि लड़के वाले ही बारात लेके आते हैं। कई लोगों के मन में आता है कि लड़की बारात लेके जाए, यहाँ वो होता है, ठीक है। पठौनी विवाह में गोंड जनजाति में लड़कियां जो है वो लड़के वाले के घर बारात लेकर जाती है, और जिस प्रोसीजर से सामान्य विवाह होता है गोंड जनजाति का कि वहाँ जाएंगे, वहाँ खाना पीना जो भी है चलेगा कार्यक्रम, वो सारा कार्यक्रम जैसे सामान्य विवाह में चलता है उसी प्रकार से लड़के के घर वालों में लड़की वालों को स्वागत किया जाता है बारात का, और सेम प्रोसीजर चलता है। रात को शादी होती है मंडप में, और विवाह का फेरे वेरे होने के बाद लड़के को विदाई कराकर लड़की जो है वो अपने घर ले जाती है। लड़का अपन बाबुल पोटार पोटार के, अपन दाइल पोटार पोटार के, अपन भाई बहनी पोटार पोटार के अब्बड़ रोथे। आजे तक रहीस बाबू साथ, अब दया माया धरे रिबे और फलाना ढिमका गोहार पोहार के जावत हूँ, इसी के घोलन घोलन के रोथे, और लड़की होले इसे चुप करात करात अपन घर लेके जथे। तो ये गोंड जनजाति में प्रचलित है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। पठौनी विवाह, क्लियर। चलो, मेरे ख्याल से आपका विवाह वाला जो बहुत सारा पोर्शन था वो अच्छे से क्लियर हो रहा है। चलिए नेक्स्ट, इसके बाद हम लोग देखेंगे विधवा विवाह। विधवा विवाह, इस विधवा विवाह को और किस नाम से जानते हैं? हल्दी पानी विवाह। हल्दी पानी विवाह और किस नाम से जानते हैं? तो अर उत्तो विवाह। अर उत्तो विवाह।
और किस नाम से जानते हैं तो चूरी पहनी, चूरी पहनी, ठीक है। तो ये सभी के सभी विधवा विवाह है, ठीक है, सभी के सभी विधवा विवाह है, ठीक। अब विधवा विवाह में जो विधवा हो गई उस स्त्री को, ठीक है, चूड़ी पहना कर ले जाते हैं उसको चूड़ी पहने, सिर्फ चूड़ी पहनाने से उसका विवाह हो गया तो ये क्या कहलाएगा, चूड़ी पहने विवाह कहलाएगा, ठीक है। हल्दी पानी और उतो, ये इनके और नाम है विधवा विवाह के। अब विधवा विवाह कैसे कैसे होता है, तो ये अलग-अलग तरीके से अलग-अलग समाज में होता है। अधिकतर समाज में जो स्त्री विधवा हो गई है उस स्त्री के, उस स्त्री के भाई, अगर उसका भाई है, मतलब, अ, उसके पति का कोई अगर छोटा भाई है तो उसको प्रथम प्राथमिकता दी जाती है कि वो चाहे तो चूड़ी पहनाकर शादी कर सकता है। क्यों? क्योंकि अगर उसके, अ, पति से, उसके पति के भाई से अगर वो शादी करती है, ठीक है, तो उसको वधु मूल्य नहीं देना पड़ेगा, तो वो चूड़ी पहनाकर शादी कर सकता है। इस प्रकार का प्रचलन है, लेकिन ये अलग-अलग जगह अलग-अलग रूप में होता है और लगभग सभी जनजातियों में विधवा विवाह को मान्यता प्राप्त है, सभी जनजातियों में, ठीक है। भले नाम चूड़ी पहनी है, हल्दी पानी है, अर उतो है, लेकिन सभी जनजातियों में ये विवाह हमको देखने को मिलता है, ठीक। तो ये जनजातियों के जो विवाह थे दोस्तों, वो बहुत सारे विवाह हम लोगों ने, लगभग सभी विवाह। इसके अलावा एक और विवाह होता है, तीर विवाह और कांदाबरा विवाह, कौमार्य संस्कार, पुष्प विवाह। इन सभी को मैंने जो जनजाति वाला जो हमारा पार्ट चल रहा था उसमें मैंने बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, ठीक है। पुष्प विवाह, कौमार्य संस्कार किसे कहते हैं, ठीक है, और कांडाबरा विवाह किसे कहते हैं, इसको मैंने बहुत अच्छे से बताया हुआ है, तो आप उसको जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए आज हम लोग एक बार रिवाइज कर लेते हैं कि हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा है, ठीक। चलिए पहले देखिए सहपलायन विवाह या उढ़रिया विवाह देखें, जिसको बैगा जनजाति में चोरी विवाह कहा जाता है, और कोरकू जनजाति में पलायन, अबूझमाड़िया में बिथेर, और ये सभी जनजातियों में प्रचलित है। उढ़रिया बैगा जनजाति में थोड़ा सा अलग चलता है, जिसको मैंने आपको डिटेल में बता दिया है, ठीक है। इसके अलावा अपहरण विवाह या पायसोतुर विवाह, परिवार की मर्जी नहीं रहती है, बस गोंड जनजाति में आप ये याद रखेंगे, परिवार वालों की मर्जी नहीं रहती है, ठीक है। इसके अलावा हम लोगों ने भगेली विवाह देखा, जो गोंड जनजाति में प्रचलित है, उसके घर रात्रि में चली जाएगी और वो छानी से पानी डालेगा, ठीक है। आप पूरा वीडियो देख लीजिए।
फिर देखा हम लोगों ने पैठू विवाह, पैठुल विवाह और घरघुस्सी। कोरकू जनजाति में थोड़ा सा अलग इसका चलता है और ये जबरदस्ती विवाह, हठ विवाह के नाम से भी इसको जानते हैं। और बाकी सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी है। दूध लौटावा विवाह गोड़ जनजाति में ममेरे फुफेरे भाई बहन में शादियां हो जाती हैं, है ना। कोरकू जनजाति में इसी का, इसके अलावा गंधर्व विवाह होता है परजा जनजाति में। और परजा जनजाति का गंधर्व विवाह लड़की और लड़का एक दूसरे का वर्ण कर लेते हैं, लेकिन कोरकू जनजाति में यदि शादीशुदा किसी के वर्ण करती है तो उसके लिए भी टेंशन नहीं है, आप वर्ण कर सकते हैं, लेकिन आपको जो है वो क्या देना पड़ेगा, हर्जाना देना पड़ेगा, पुराने पति अगर जीवित है तो। और यदि पति की मृत्यु हो गई है तो आप वर्ण करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक। चलिए आगे देखें, चढ़ विवाह बैगा और गोंड जनजाति में लगभग सभी जनजातियों में प्रचलित है। मैंने बैगा और गोंड में विशेष किस प्रकार से होता है ये आपको बता दिया है। उठवा विवाह की बात करें, बैगा जनजाति में खर्च लड़के वाले उठाएंगे, चढ़ विवाह का जस्ट उल्टा ये देखने को मिलता है, ठीक। आटो साटो विवाह ये कोरकू जनजाति में है, ठीक है। आटो सीटा साटो विवाह कौन सी जनजाति, तो कोरकू जनजाति। और ये बिना गोनम, गोनम क्या है, वधु मूल्य, खर्ची जिसको बोलते हैं, ठीक है, वधु मूल्य या खर्ची जिसको बोला जाता है, ठीक, सूख भरना बोला जाता है, पारिंग धन बोला जाता है, वो बिना गोनम के जो विवाह होता है उसको आटो साटो विवाह कहते हैं। और अंत में हम लोगों ने देखा पठौनी विवाह और उसके बाद विधवा विवाह। पठौनी में लड़की वाले जो हैं लड़के वाले के घर बारात लेके जाएंगे, जो केवल गोंड जनजाति में बहुत कम आजकल देखने को मिलता है। और बाकी विधवा विवाह हल्दी पानी और तो चूरी पहने जो है वो सभी जनजातियों में लगभग इसको मान्यता प्राप्त है, ठीक है। तो हम लोगों ने जो है पूरा का पूरा कवर कर लिया है, है ना, विवाह लगभग पूरा कवर कर लिया है। इसके अलावा मैंने बता दिया है कि जो कांदा बरा पुष्प विवाह जनजाति वाले पोर्शन में है तो उसको आप जाकर देखेंगे तो वो क्लियर हो जाएंगी। तीर विवाह, कौमार विवाह, कांडा बरा विवाह और पुष्प विवाह, ठीक है। तो इसको हम यहीं पर समाप्त करते हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा और आपके मेंस के हिसाब से जो पंद्रह नंबर में आता है सर क्या लिखें, जो बच्चों का प्रश्न था वो शायद आज आपका सॉल्व हो गया। इतने सारे स्टेटमेंट है कि आप लिखते जाएंगे, ठीक। तो आप जो है प्लीज़ लाइक कर दें, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट्स जरूर करें कि आपको वीडियो कैसा लगा है। ऐसे ही नई वीडियो आपकी आती रहेगी, आप उसका एंजॉय करिए और अपने पथ पर सफल रहें, अपने लक्ष्य को प्राप्त करें। इन्हीं आशाओं के साथ आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।